हाल ही में पांच राज्जों के विधान सभा चुना हुए और इनके नतीज़ आ चुके हैं पांच मैसे कि इन चार एहम जो राजी थे वो सब की निकाहें ओसन के नतीज़ों पर चुके मेजोरम में ना कॉंग्रेस के लिए कुछ जादा था वहाँ पर और नाहीं बीजेपी ये किसी और पार्टी के लिए राजिस्तान, मदपरदेश, च्छटीज़गा और चलंगाना ये वो चारह राजी थे गिन पर लोगों के नजरें थी कि वहाँ के नतीज़े कैसे होंगे और यही नतीज़े आगे आने वाले वक्त के लिए एहम थे जो भारत की राजनीतियों को तै करने जा रहे हैं नतीज़े आ चुके हैं, सब के सामने हैं, कितनी सीटें किसको मिली हैं, ये आखरे आप लोगों की जनकरी महूंगे वोट किसको कितने मिले और कितने प्रतिशक मिले, ये भी मेडिया आप तब बता चुका है हम यहां पर जो बात करने जा रहे हैं, वो कुछ अलग तरह की बात हैं, जो इस लीडियो में आपको टिक्षने को मिलेंगी पहली बात तो ये है कि जब बीजेपी चुनाब चाड़ने जाती है किसी भी राज्य में विजहनताबा के हों, ये लोकल बडिश के हों तो उसके साथ एक पूरा स्ट्रक्चर एक्टिव हो जाता है जिसमें आर एसस के 20-25 करोर जो बता जाते हैं, वो सदिस्से हैं चुनाब में मौजूद होते हैं, और वो हेल्प करते हैं बाती इंतर पार्टी को चुनाब के दौरान इस बार भी राजिस्तान में रेड हुई, 36 गड़ में रेड हुई अच्छा मुद्ध इस चुनाब में कोई थे नहीं, ना पाक्ष के पास थे ना विपाक्ष के पास थे विपाक्ष जो था, वो कॉंग्रेस थी चारो राजियों में और पाक्ष थे था बाती इंतर पार्टी तो बीजेपी के पास चंटा से जड़ हुए किसी भी सवाल का जवाब नहीं था कोई मद्ध नहीं थे, क्या करना है, कोई मतलब नहीं उससे बात करने की वहां थे बावर, अकबर, हमास और इस्राइल का युद्ध ये जीत जाएंगे तो फिर लोगों को के गले काटे जाएंगे, इस तरह की बाते होई, और चुके बीजेपी के पास पैसा है, मेडिया है, और जो बाकी चीज़े हैं, वो उसके पास सारा कुछ मौजूद है, तो उसे चुना लोड़ने में कोई मुश्किल होती नहीं, पक्षी जो था, यानि विपक्ष कॉंग्रेस, और अन्य दल, चोटे दलों के हम बात नहीं कर रहे हैं, सीज़े सीज़े कॉंग्रेस की बात करेंगे, तो कॉंग्रेस के जो मुख्यमंतरी थे, जैसे राजिस्टान में, अशुक गेलोड, वो फिर से एक बार मुख्यमंतरी जाने देना नहीं चाते, हर हाल में उनको हकुमत चाहिए होती है, अपने हाथ में, तो अशुक गेलोड, तो तीन बार पहले मुख्यमंतरी बन चुके, फिर से वो मुख्यमंतरी बनना चाते थे, और इसके लिए उन्होंने जो कुछ करना था, वो किया भी, और आजिस्टा और बात हुती, लेकिन गेलोड साथ वो ही प्राने लीडर हैं, और उनको सक्ताम बने रहना था, मद्यपार्देश में, वहाँ भी कॉंग्रिस के जो लोकल लीडर्स थे, उन्होंने हिंडुत के जितने भी मुद्दे थे, वो सारे के सारे अपना लिये थे, मातिय इंतर पा कॉंग्रिस के बड़े नेता पहुचे, जन्ता की सुद्ध उन्होंने नहीं ली, जन्ता के मुद्दों पर बात कॉंग्रिस की तरफ से नहीं कही गई, राहुल गांधी जो चाहते थे, उस पर बात कॉंग्रिस के लोकल लीडर्स ने चारों राज्यों में न की न कहीं, और उस पर आगे कुछ करेंगे बात नहीं गी। जातीगत जन गलना राहूल गांधी उसका स्पोर्ट करते हैं लेकर लोकल लेवल पर थीनो राज्यों में, राज़िस्तान में, पृदफरेशन वे शट्नित गर्वे जातीगत जन गलना की कोई बात नहीं कहेंगी। वहाँ बाबा बागेश और थे, कमल नाथ उनकी शरण में लिये हुए थे, बाबा बहुत पहुची हुए बाबा हैं, उम्र कमें, लेकिने काम उनका बहुत ज़्यादा है, लोग उनके पास बहुत हैं, तो वो उसमें शामिल हुए और बाबा की शरण उनको लेनी पड़ी, कम से कम साथ सीटें लियाना थी, वहां हुकमत से बाहर हो गई, बातिन्ता पार्टी का सीटा सीटा उन्होंने कहा कि ये जीट पजारमंत्री मोधी किये, उनके वादों किये, लोगों से जो उन्होंने गारंटी दिये, उन गारंटी पर लोगों ने वरुसा किया, बहुत सारे वोहर्णी लोग ये भी सवाल कर रहे हैं कि जब तीन राज्व जो मैई जोड़ी की गारंटी पर लोगों ने वोड रिया तो ये गारंटी पर टे लंगा ना ना के उन्हें sudah टेलंगा ना में वीजेपी क्यो नहीं जीती तो हम बताएं कि चेलंगा ना में पिछली बार कॉंग्रेस की एक सीर थी, एक सीर से सत्ता तक पहुचना वहाँ कोई मतलब था नहीं, वहाँ जीत में दिया गया कॉंग्रेस को चुकि वहाँ बीजेपी नहीं जीच सकती थी, जीत में दिया गया कॉंग्रेस को, चुकि वहाँ बीजेपी नहीं जीच सकती थी, ये तीन राज्यों में कॉंग्रेस को हार हुई, चुकि वहाँ यहाँ पर हारना ही था कॉंग्रेस को, दो हजार चौविस के चुनाव मजदी के, उससे पहले ये चुनाव, टेलीजन पर सर्वे हो चुके थे, बता दे गया था, कहां पर कितनी सीटें आ रही हैं, पहले से भी बीजेपी की तरसे अलान कर दिया था है, कि हम इस बार दो सो पार, अब की से चार सो पार, अब की से डॉ कर दी आती है, और फिर पूरा का पूरा जो इस फीटार है, इंट्रास प्रेटर जो लोग हैं, वो इनके अपना काम करते हैं, बड़ा काम होता है चुनावा होता है, और मशीनों का जो इस चुनाव में मशीनें स्टमाल होती हैं, अब बिएम, हम उस पर कोई बात नही कर रहे हैं जिक इस तरह से चनाव में TVM कनिपलेट होता है या चनाव आई थको यह नहीं करता है उसकी हम बात नहीं कर रहे हैं हम दूसरी बात करेंगे तेलंगारा में कॉंगरेस को जीतने दिया गया चूकि BJP नहीं की सकती ती ताजिस्तान मदद पद्वें 36 गड़ में बीजेपी को जीतना ही था इसलिए वो जीत गई अच्छो देखें अब यह जब नतीज़ आए तो कहा जाता है कि शिकाष्ट इंसान को यतीम बना देखी है राहुल गांदी के ऊपर फौरान राशन पानी लेकर के बहुत सारे जो नेताएं लोग हैं वो सवार हो गए और उनका के राहुल गांदी ऐसे राहुल गांदी वने चलाओन लोगों ने मुझी को जिता दिया तो ऐसा कुछ है नहीं हारने के बाद इंसान के अंदर बहुत सारी कमियं ढूंडी जाती है और हारने वाले को एक समझाएता है कि ये बस ऐसे ही उसका कोई भरोसा नहीं है या वो जीट नहीं सकता या वो बहुत कमजोर है राहूल गांदी के हारने से या विपक्ष्टी अन्य पार्टियों के हारने से चीजां नहीं बदलेंगी बात सिर्फ इतना है कि जो बीजेपी की चर्व से कहा गया आज तोर से ग्रहमेंट्री अमेश्या ने कहा कि हम 50 साल हुकुमत करेंगे तो अब यह कहा जा सकता है इन तीन राज्यों में बीजेपी की जीट के बाद कि 2024 में बीजेपी आसानी के साथ चुना गीट जाईगी और 2019 में और 2019 के बाद फिर उसको कोई हरा नहीं पाएगा क्योंकि 2029 में जो भी 543 परलिमेंट की सीटें वो तब 880 सीट हो जाएंगी नए परसी मन होंगे सीटें बढ़ाई जाएंगी राज्यों में और जिले में सीटें बढ़ाएंगी तो उसमें कुछ इष्टरा का मटवारा होगा कि हिंदी भाषी राज्यों में सीटें जाएंगी नौस में और साउस में सीटें कम बढ़ाएंगी तो भाती इंतर पार्टी बहुत सुकुन के साथ आरे से बहुत आसानी के साथ इन हिंदी राजियों में ही वो अपना चुनाव जीट लिया करेंगे कुल मिलाकर के 2023 में हुए ये चुनाव आगे की राजनीती के बारे में कुछ इस तरह का बयान करते हैं कि अब विपक्ष के लिए स्पेस खत्म हो चुकी है अब बीजेपी को जीटने से कोई किसी भी चुनाव में नहीं रुक पाएगा और जो कुछ चुनाव करना है पिर वो तो जाईसी बाते होता रहेगा देश के अंदर बहुत सारी चीज़े होती रही और लोग खामोश रहे तमाशा देखते रहे उस पे नहीं बोले भारत में 1947 में भारत को अंगरेचों से आज़ादी मिली 1950 में सम्विधान लग हुआ लेकिन बहुत चुटी सी एक बात यहां आपके जहन में लाना आपके सामने लाना चाहते हैं हिंदी फिल्मों को आपने देखा होगा किस हिंदी फिल्म में भी अदालत का कोई सीन होता था और वहां किसी से जब गवाही वगरा होती थी तो उसके सामने गीता, कुरान, बाइविल, इस तरह की कोई कोली बुक लाकर के कहा जाता था हाथ धर के कसम खाईए फिर वह विक्ती जो गवाही देने के लिए कोर्ट में आया हुआ होता था वहाथ रखके खाता था कि मैं गीता की शपत लेकर कहता हूँ कि जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा अब गीता, कुरान और बाइविल क्यों वहाँ अदालत में इस्तमाल की जाते थे आपको सचपत सम्विधान की क्यों नहीं जलाते थे क्योंकि एक काम अलग से भी चल रहा था देश को दूसरी दिशा में ले जाने वाला और वो फिल्मों के जरिये किया गया हूँ अभी एक फिल्म आई हुई है इस वक्त एनिमल चुनाओ के बीच में हम इदर उदर की बात नी करेंगा आज नजियों के बीच में क्योंकि हम कोई डिपोर्ट पेशन कर रहे हैं सिर्फ बाचीत कर रहे हैं एक फिल्म आई हुई है एक सोचोबीस, चबीस करोर रुपे पहले दिन कमाती है, 114 करोर दूसरे दिन, 4 दिन के अंदर 215 करोर से जादा की कमाई एनिमल ले कर लिए है, अब इस फिल्म में जो खून खराबा दिखाया गया है, आप देखेंगे फिल्म, उपर ए खौफनाक फिल्म है, और बे मतलब की फिल्म की फिल्म है, बोगास, बंडल जिसको कहना चाहिए, लेकिन पाब्लिक ने देख ली, क्योंकि उसकी पाब्लिक सिटी बहुत हो गई थी, उस पाब्लिक सिटी से आकर्शन बहुत लोगों का और उस सिनेमा घर में फिल्म देखने पहुँच गई, तो जो चाहिए था वो तीन-चार दिन के अंदर ही फिल्म ने, और अगले आने वाले वक्त में अपना जो भी उसकी कमाई है वो और जादर कर लेंगे, फिल्म को ब्लॉगवेस्टर का टाइटल मिल चुका है, फिल्म की कहानी के बारे में हम कह रहे थे हैं, इसमों कुछ भी नहीं है पूरी फ अबरार, बावी डेवल, उसको बना जिये गया, भारत के सबसे अमीर विजनिसमेन के को लेकर की ये कहानी बनाई जाती है, रनवीर कपूर का बाप अनिल कपूर, वो बड़ा विजनिसमेन है, भारत का सबसे बड़ा, और उसी कारोबारी लाई में ये टाम चीड़ है, भारता हुछ तीज़ है, ये लोगों को मेंटल सिक कर देती है, इस तरह की तीज़ है, फिल्म में इस तरह की सीनें जैसे आईएसाईएस के लोग करदन कारते थे, फिल्म सुसाइटी का और अगर रफलेक्ट करती है, ये कहा जाता है, तो हम ये देख़एं कि हमारी पार्टी जीती आती है तो उसके पास संप्रता एक उद्धा था विकास की बात नहीं थी नौकरियों की बात नहीं थी वे रोजगारी की बात नहीं थी पांच किलो राशन फिरी में मिले गए ये बात थी भार्टी इंटर पार्टी RSS का अपने एक दुश्मन है और वो दुश्मन है भारत का मैनोर्टी मैनोर्टी में भारत का मुसल्मान उसका खौफ दिखाए जाता है बावर चुनाव का मुद्धा था हमास और इसराइल के बीच चिंग चल लिए फलिश्टीन में वो भारत के चुनाव में मुद्धा था तालिबान का इलाज हनुमान जी की गड़ा है और हमास का इलाज इसराइल चुन चुन करके उन्हें मारकर कर रहा है ऐसे बेहन दी जा रहे थे कहा जा रहा था कि अगर ये सक्ता में वापस आ गए ये मतलब कांग्रेस तो फिर लोगों के गले काटे जाएंगे जैसा एनिमल पर काटा जा रहा है तो भारत में एनिमल की जो आइडेंटिटी है वो मुसल्मानों के साथ चस्वा कर दी जा चुकी है ये अनिमल है और अनिमल के तो फिर गली काटे जाएंगे उनको जदा रहने से कोई फाइदा नहीं मीडिया ने इसमें बहुत हैं रोल अदा किया है और चुके मीडिया आगे बहुत सब्सेयot हैं तो वो बात करना भी है फुजूल की सी बात है है जह बार बार यह इह केदे काम करने में लगा हुआ है उसका कोई एनिमी नहीं है एक ही दुश्मान है और वो मुस्लमान हैं भारत का होगा क्या अब क्योंके 24 के चुनाओ का काड़ी करम अपरेल से शुरू हो जाएगा मई तक ये सब चीज़ें गिंती हो गरा सब वो करके खत्म हो जाएंगी और मई के लाज तक भारत के नहीं प्रधान मुंतरी को शफ़त लेनी होगी तो कुल मिला करके अगर हम देखें तो अगले तीन महिन में कोई करिश्मा ऐसा नहीं होने जा रहा है जो विपक्ष RSS का मुकाबला कर सके बहुत आसानी के साथ 2 या 24 में लोग समझा रहे हैं बता रहे हैं वो हिमत बढ़ाने के लिए होसला बढ़ाए रखने के लिए ऐसी बाते करना भी जुरूरी हो चाहिए तो हिमत तो लोग इनसान को नहीं हरना चाहिए लेकिन सच को भी चुटलाना नहीं चाहिए भारत के मुसल्मान जो 1947 में बटवारा हुआ और उसके बाद जो भारत में रुके तो उनको बड़ी उमीद थी कि जिस तरह से बड़े नेताओं ने कहा है कि सब मिल करके रहेंगे भाई भाई की तरह रहेंगे तो उसी तरह से सब लोग मिल करके रहते चले आए उनको ये निमा अंदाजा था कि भारत के मुसल्मानों के साथ आगे चलके क्या होगा मुश्टकेल काम होता रहा अब बड़े लेवल पर ये बात होती है कोई भी अगर मुसल्मान के बारे में बात करता है कोई मुद्दा उठाता है तो कहा जाता है तुष्टी करन की राजनीती की जा रही है और ये बड़े लेवल पर बात की जाती है तुष्टी करन उसकी राजनीती की जा रही है और यह मुसल्मानों के हमदर्द है कोई भी डल हो विपक्ष में जैसे यह मुसल्मानों के पक्ष की कोई बात करेता है हग बात करने की कोशिश करता है तो उसको मुसल्मानों का हमदर्द बता करके अब डर की वजासे वो विपक्षी डेल्वी मुसल्मानों के बारे में ना कुछ कहते हैं ना कुछ करते हैं चुकि उनको डर है कि हमारा वोट जो है वो खराब हो जाएगा और हमके दूर हो जाएगा अब कांग्रेस तीन राज्यों में हार चुकी है तलाश करेंगे कॉंग्रेस के लोग भी हम क्यों आ रहे एक्सपर्स भी बताएंगे मेडिया में के कॉंग्रेस की हरकी वजाएग क्या रहे है हम इस पर आज बाती नहीं कर रहे हैं क्या वजा रहे है क्योंकि अब वजाएगे तो सबी इसको पताएगे और वो उस पर बातें करते रहना बेवजा है RSS ने सौ साल तक महनत करके अपनी जड़ें बहुत मजबूत की उसने कंट्रोल किया एक एक जो देश के अंदर समवेदैनिक संसाय उन पर अब उनका कंप्लीट कंट्रोल हो चुका है इनसाफ की बात करें तो कल 6 दिसंबर है आज जी 5 दिसंबर है तो कल का दिन 6 दिसंबर वो भारत की में ना इनसाफी के लिए कैसे होती है वो वतानिता आप हो दीज़े यह इस्टोरिकल दे है 6 दिसंबर किसी को सजा नहीं ही सब बच गए अब बाकी चीज़ तो सब खतम कर दी गए जब किसी समाज में किसी मुल्क में कानून का राज नहीं रहता है तो एनिमल जैसी फिल्में बनती है एनिमल जैसा वातावरान तेयर हो जाता है लोग गले कारते हैं लोगों के और दर्शक बैटे हुए तालियां हो जाते हैं वह क्या एक्टिंग की है दिस इज़ दा रिफ्लेक्शन ऑफ आर सोसाइटी जो दर्शक तालियां हो जा रहा है गला कार्टने पर सामप्रदाइक्ता की राजनीटी की ये एक्जाम्पेल से हमास जनका चनाव में मुद्दा है हिंस्तान में इसराइल मुद्दा है विकास की बाती नहीं होती इलेक्शन में बेरोज़ारी खत्म करने की बात नहीं होती कहा जाता है आपका मुफ 5 किरो इनाज मिलेगा अब बोर्ट दीजिए दो यार अठाइस वर टाइस तक शायदो बरादी गया आगे का चनाव भी दो यार उन्टीस की भी चनाव भी अब ये विपक्ष के लोग क्या करेंगे तो बहुत सारे नेता तो पार्टी हम बदल के बीजेपी में शामिल हो जाएंगे बहुत मुम्किन है सक्षिन पाइलेट बीजेपी में चले जाएंग एसी बात हो रही है हो सकता चले जाएंग कमल नाक जो कमल के काम आए वो भी जा सकते हैं तो क्या अब सकता पांच साल तक तो अब तो इस बात तो चुन के आई है विश्ली बात तो जो तोड़ करके और सरकार से अठाके कॉंग्रेस को बन गई थी बीजेपी की सरकार लेकिन अब तो जीत करके आएं तो इस जीत में तो आप कोई मसला ही नहीं है कमल नाक को शामिल होने के लिए बीजेपी में उन्हें पता है प्रदेश की राजनीती में अब पर्लेमेंट की जो पॉलिटिक्स है उसमें भी एंड हो चुका है अपोजीशन के लिए उत्ता परदेश में ही अब से 20 साल पहले 24 में 3 में 2 में दरजन बार से जादा छोटी छोटी मुसलिम पॉलिटिकलल पार्टियां थी जो दो दो चार चार जिलों में काम करती होती थी वो सत्ता में नहीं थी उनके MPML नहीं थे उनके सबासाद ये परदान नहीं थे फिर भी वो होती थी काम करती हूँ नजर आती थी चोटे मोटे मामले में किसी मसले पे धरने परदेशन कर लिया करती थे वो लोग जो विकर सेक्शन था उसकी बात कहीं ने कहीं किसी लेवल पर उनके जरीवी कहीं जाती थी अब तो ताकत वहर लोग बोलने को तियार नहीं है और उनको खामोश करा जिये गया बहुजन समाज पार्टी की क्या पहचान थी बहुजन समाज अंदोलन से पैदा हुई पार्टी नजर ही नहीं आती है मायवती की पहचान थी ठसक्चे साथ पॉलेटिक्स करना अब बहुत अच्छा एड्मिनेस्टेशन हुआ करता था ब्यस्वी का अब ब्यस्वी की जिक्ति नहीं मायवती बोलती ही नहीं मुलाइम सिंग की पॉलेटिक्स अब अखले शादव से आगे चला रहे हैं अब अखले शादव सब्ता तक पहुंच पाएंगे यूपी में बहुत मुश्किल हो चुका है आज की परिष्टेटियों में विपक्ष के लिए अब स्प्रेस नहीं बचाएं किसी भी तरह से क्योंकि यहां से आगे जैसी बीजेपी जीती है तो राजिस्थान के अंदर तो नतीजों के बाद फॉरण नतीजे दूसरे भी आना चुरू हो गए वहाँ पर जो एक सांसद हुए है उन्होंने निकल के और बहाद इतनी भी चिकेन वेकिन की दुकाने थेले उगरा लगाई हुए थे मैनोर्टी सेक्षेन के लोग वह सब बंद कराने के लिए लोग डर के बारे भाग गए कामदंदी तो पहले ही खतम है लोगों के पास है निरोजगार अब जो छोटा बोटा काम करके सब्जी बेच के चिकेन बेच के बटन बेच के या कहीं कोई फ्राई वगरा बेच करके अपना काम चलाते थे वह सब खतम वह भी होने जा रहे हैं 36 गड़ में बुल्डोजर बाहरा चुका है लोग बुल्डोजर पर बैठ करके चुनाव में पच्चा भरने जा रहे हैं बुल्डोजर हमारी आइडिन्टी बन चुका है विकास की जगा बुल्डोजर ने ले लिए ये नाइनसाफिया जो हो रही है और अदालत क्या कहा है उसको कंटेंट ओफ कोर्ड हो जाता है जारा भी अदालत के मामने हो कुछ आ बोला है तो कि इसी की भी चुछ उठा कि आप किसी को भी दे दे और पिर कहें इंसाफ है ये आने वाला जो वक्त है इन चुनाओं के नसीज़ों को देख करके हम कह सकते हैं कि वो अच्छा नहीं है खुछ ओने की बात है उन लोगों के लिए जिनोंने सौसल तक मेहनत किये हर हल में मेहनत किये और जो वो चाहते थे उसमें कामियाभी हासिल किये हिंदू राष्ट बनाने की बात की तो हिंदू राष्ट की तरह तो भारत बेव कर रहा है दश्कों से भारत का जो सिष्टम है वो काम कर रहा है हिंदू राष्ट की तरह लोग ढरते हैं मुसल्मान की बात करने से मेडिया अल्ला अल्ला मेडिया ने तो दुश्मर बनाई हुआ मुसल्मान को अब ये नतीजे तो आगए अब नतीजे जो आएंगे वैसे वाले उन्हें बगटने के लिए त्यार है आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया यहां निराश होने की बात उनको तो बिल्कुल भी नहीं है जो राजनीती में वो एक दल से दूसरे में चले जाएंगे उनकी कोई आइडियोलोजी कुछ तया नहीं उनको तो किसी भी सूरत में स्यासत करना है अब जैसे कॉंग्रेस की सरकार चलीगी राजिस्टान में तो पहले जिस वक्त मेडम सिंधिया की रुकुमत की उस वक्त आजिस्टान जाना हुआ तब भी रिखा कि मसल्मानों के बड़े इताकत वा लोग जिससे ही मुलाकात हुई वो कौन है सब ये आरेसस के बड़े करीबी हैं ये बीजेपी में इनके बड़े से मामलात हैं और ये बीजेपी के फ़रा प्रोकॉष्ट के ये नेता है राष्टे चलास करने हैं आप भी सब आने वाले वक्त कुछ यसी तरह का होगा मुझाशे खत्म हो गई है सक्ता संगठन के आथ में एक संगठन के अब उस संगठन को आप भारा नहीं सकते हैं अंग्रेज भारत में बहुत थोड़े से आये थे पूरे 500 साल राच किया बहुत थोड़े से बने रहे हैं कभी 30,000 कभी 32,000 कभी 28,000 50,000 से जादा कभी नहीं हुए जहां जबके भारत की आवादी 25 और 30 करोर के करीब थी 30,000 अंग्रेजों ने भारत पर 500 साल राच किये हैं जब भारत छोड़ करके भी वो गए 1947 में तब 26 से लेका 8,000 के करीब थे वाद सुकून के साथ टाटा बाई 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 करती हुए यहां रगेटे चुक्के वो टेकर चुके थे कि हमको छोड़ करके जाना है और उसके बास से तो जब किसी का किसी सिस्टम पे कंट्रोल हो जाए अंग्रेजों का कंट्रोल हो चुका तो सब पर उन्हों ने 200 साल रुकुमत की कुल 25-30,000 लोगों ने अब यहां तो 25-30 करोड रस्स के सदस है सारी चीज़े उनके अपने कंट्रोल में है तो अब उनको सत्ता से बाहर करने का कुछ है नहीं कि कोई भी किसी तरह से सत्ता से बाहर कर सके TVM में गड़वड़ी होती है, नहीं होती है TVM से चनाव क्यों नहीं होते है क्या होंगे TVM वेलेट पेपर से तो अब कुछ भी नहीं होगा किसान एक साल डरने पर बैटें या च्छे साल बैटें जो सरकार चाहेगी वो ही होगा जड़किया पुरे दिन बैटें रात बार बैटें फूब चीचे चलाएं और इनसाफ की बात करें उनको हक नहीं मिलेगा किसी बिर्जभूशन के खलाफ कोई कारवाई नहीं होगी सब बच्छ जाएंगे सब बच्छे रहें खुलम खुला नाम लिये गए थे लोगों के यह आतंगवादी कारवाई हो में शामिल हैं संग के बड़े बड़े नेटाओं के नामते इंदरेश कुमार, मोहन भागवाद, कोई जाच भी नहीं होई, किसी के, अगर किसी के आम आदमी के खराव कोई इस तरह की बात हो जाती है, कोई रिपोर्ट आ जाती है, कि यह उस घटना में शामिल है, फोरन गिस्तारी होती ह उसकी, यहां तो जाच भी नहीं होती, कि रस्तारी तो छोड़े हैं, खिलारी लड़कियां बैठी रही, चीकती रही, रोती रही, पिटी रही, सब कुछ हुआ, क्या हुआ बरेजूशन का कुछ भी नहीं, जिसके हाथ में विवश्ता है, वो सब कुछ अपना कर लेता है, अब ऐसे ही चलता रहेगा, मेरा निजी तोर पर मानना ही है, कि अब RSS को आराना, पुरी तरह नामों की ने, और अगले कई सदी तक, आज जो बात हो रही है, ये 5 दिसंबर 2023 को आप से बात हो रही है, निजी तोर पर मेरा मानना है, कि अगले कई सदी तक, RSS का राज रहेगा भारत में, अब वो किस तरह का मॉडल अपनाएंगे, चीन वाली डेमोक्राशी होगी, रूस वाली होगी, या कोई और नई संसद बन चुकी है, वहाँ संगोल नाम का एक यंट इस्तापिज कर दे गया है, नई संसद में, नई संविधान की विजूरत होगी, तो देश आगे कैसा होगा, कैसे चलेगा, आप देखते हैं, क्या होने जा रहा है, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया,